हाई दिस इस मनीश महता और इस वीडियो में मैं बताऊंगा हाउ टू सॉल्व निमरीकल्स ओफ नुटन्स लाउफ मोशन एक्शुली में हम लोग सभी कुछ जानते हैं कि नुटन्स फर्स्ट लाउ क्या होता है नुटन्स फर्स्ट लाउ क्या होता है नुटन्स फर्ड लाउ क्या होता है लेकिन सब कुछ जानते हुए भी ठeory सिंपल है जो कोई कम्प्लिकेशन नहीं है लेकिन उसके बावजूत जानते हुए हम लोग questions solve नहीं कर पाते तो मतलब उस theory को question में apply नहीं कर पाते, इसलिए मैं ने क्या सोचा कि मैं जो videos बनाऊ उसमें, मैं directly numerical solve करना बताऊँ, ताकि उससे पता चले कि जो theory है Newton's first law, फिर second law, third law कैसे questions में हम लोग use करते हैं ठीक है, तो चले हम लोग questions से start करते हैं, अभी मैं first example लियाँ, मैं approach बताऊँगा कि question को ऐसे ही क्यों सोचे, ठीक है, या फिर question को सोचने का तरीका क्या होना चाहिए तो लेट यह मैं question लेता हूँ अभी मैं जितने examples लोगा शुरुवात में वो सब equilibrium में रहेंगा equilibrium मतलब equilibrium मतलब वो body move नहीं कर रहा होगा, not moving not moving कहने के मतलब उस पे net force जब equilibrium होता है, उस पे net force 0 होता है यहाँ पर ध्यान से दिखें तो यह body move नहीं कर रहा है move नहीं कर रहा है, मतलब रुका हुआ है, तो रुका हुआ है इस पे net force 0 होगा और मैं examples लोगा तो यह के करके मैं पहले equilibrium वेले examples लेता हूँ, जिसमें के bodies जो है move नहीं कर रहा है वो मैं examples लेता हूँ, ठीक है तो चलिए यह question है, एसी वर्मा के example है इसे हमें solve करना है आपको बताने कि यहाँ पे इस string में और इस string में tension क्या होगा इस string में T1 और इस string में T2 जो होगा वो पूछा है आपको T1 equals to what and T2 equals to what यह आपको पूछा है, यह string है 30 degree से बंधा होगा यह 5 kg का mass है, यह T2 है इसे solve करने के लिए या फिर Newton's law of motion के कोई भी numerical को solve करने के लिए आपको दो थम्रूल याद रखना है क्या करना है आपको दो थम्रूल पहले बात जो आपको याद रखना है first जो है बात जो आपको याद रखना है कि body जो हम लोग choose करेंगे, जो question solve करेंगे जिसे यह body है, इस पर हम लोग question solve करेंगे, तो उस पर हम लोग force draw करेंगे, ठीक है बॉडी जो हम लोग चूज किये ड्रॉ फोर्सेस एक्टिंग ओन इट पहला स्टेप हर सवाल के लिए यही रहेगा दूसरा स्टेप देन त्या करना इस स्टेप के बाद हमें हर सवाल के लिए मैं बता रहा है दो पॉइंट्स है वहर सवाल के लिए पहले फोर्सेस ड्रॉ करना है बड़ी पर और दिन राइट दा पॉर्स बैलेंस इक्वेशन फोर्स बैलेंस इक्वेशन लिखना है यह दू पॉइंट्स से आपको सारा शावाल आप सालुट कर पाएंगे, तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि कैसे ये दो चीज से हम लोग, अलग लग कुश्चिन में कैसे हम लोग forces को ड्रॉ करेंगे, और कैसे हम लोग force balance equation लिखेंगे, ये लिखना आना चाहिए, ये आपको जब तक आपने अच्छे से नहीं कि देख रखा है या फिर आपको नहीं पता है, तो आप force balance equation नहीं लिख पाएंगे, different questions पे, तो आपको जब तक सारे questions नहीं देखता है, अलग लग प्रकार के, तो आपको strike नहीं करेंगे, कैसे कर रहा है, इसलिए मैं different types of questions को बताऊंगा इसमें और आगे आने वीडियो में, तो चलिए इस example से हम लोग से सीखते हैं, पहले हम लोग forces draw कैसे करें, और फिर force balance कैसे करें, बहुत है simple सा चीज है, हम लोग ध्यान से देखे, इस पे कौन-कौन सा forces act हो रहा है, यह 5 kg ब्लॉक है यहां पे रुका हुआ है, यहां पे अगर hand है, तो रसी इदर खीच रहा हो इसे T1 टेंशन से, यह रसी इदर खीच रहा हो इसे T2 टेंशन से और इसका एक अपना weight होगा नीचे, Mg, Mg बुले तो, Mg, 5 x 10, है न, Mg, एक string, दूसरा string और अर्थ, तीनी चीज़ तो force लगा रहा है, और खुछ तो है नहीं, तो क्या करेंगे हम, simple सब से उठाएंगे हम, इस 5 kg वाली body को, उस पे जितने forces लग रहे थे, उन्हें हम दिखाएंगे, इधर लग रहा था, T1, इधर लग रहा था, T2, ठीक है, और नीचे की और लग रहा था, Mg, अब एक चीज़ में बता दूँ कि string जो है, वो हमेसा अभी की और force लगाता है, मतलब खीचता है, वो कभी भी ना compress नहीं कर सकता, मतलब कि string से जब भी force लगएगा कि इसी body पे, तो उसे बाहर की और लगएगा, ऐसे बाहर, इससे बाहर की और कि वो खीच सकता है, रसी खीच सकता, रसी कभी दबा नहीं सकता कि इस body को, क्योंकि अगर रसी को हम लोग सकता है, तो यह तीन force है, और हमर पस यह angle दिया हुआ, यह 30 degree दिया हुआ, तो कुछ नहीं करना है, हमिना यहाँ पे axis चूज करना होगा, ठीक है, यह तो मैंने first step कर दिया, यह body है, उस पे drop forces on it, इस body पे जो force act कर रहे हैं, ध्यान से सुने इस बात को आ, लोग confuse कर जाते हैं इस step में, यह first step है, first step क्या है, इस body पे जितने भी force लग रहे हैं, लग रहे हैं, लग रहे हैं, इस पे लग रहे हैं, ध्यान से, ठीक है, मतलब रसी खीच रहा है, इस रसी खीच रहा है, और नीचे gravity खीच रहा है, ठीक है, अब यह हो गया, अब लोग ने, अब हमें क्या क और से कामपोनेंट करेंगे कैसे करें그? ध्यान से इसे हम लोग बेंगे All x Axis इस नहीं जानते हैं और यह वांथ है Y Axis यह है y axis यह y यह x तो यह force तो mg y के along आ रहा है T1 जो है वो x के along आ रहा है लेकिन यह किसी के along नहीं आ रहा है हम यहाँ पर force balance करेंगे x के along और y के along ठीक है तो इस T2 को यह जो T2 है उसे हम लोग इधर इसका component ले लेंगे एक इधर इसका हम लोग component लेते हैं इस T2 का इधर आता है T2 of cos 30 और इधर लेते हैं हम लोग अब हम लोग यह जो T2 है इसका हम लोग component कर रहे हैं तो इधर मैंने component कर दिया जो angle के side होता है यह हमें याद रखना चीज़ ठीक है उसे हम लोग component करते है T2 cos 30 और जो angle के उल्टे side होता है मतलब इसे हम लोग बोला है T2 of sin 30 हम लोग ने इस force को दो पार्ट में break कर दिया एक इधर एक इधर दोनों perpendicular है मतलब यह force खताम हो गया व्योंकि हमने इसे दो पार्ट में break कर दिया मतलब यह अब नहीं है मार पास क्या है यह है यह है यह है और यह है इसे मैं फिर से draw कर दिता हूँ तो यह मैंने फिर से draw कर दिया यह T1 पहले से था mg ठाव और यहाँ वाले जो component था उसे मैंने एक y में component कर दिया एक x में क्योंकि हम लोग force balance करेंगे x direction में force balance और यह करेंगे y direction में प्रेंस करना है तो किसी डारेक्शन में तो कर सकते हैं कि किस डारेक्शन में नेट फोर्स क्या है तो क्या है इसमें ध्यान से देखे तो यह जो बॉडी है उस पे एक्विलिब्रियम है मतलब एक्विलिब्रियम है मतलब इस पे कोई फोर्स इस नेट नहीं है मतलब यह फोर्स इसको कैंसल कर रहा है यह फोर्स इसको कैंसल कर रहा है क्योंकि एक भी अगर ज्यादा होता यह वाला तो यह बॉडी इधर मूफ कर जाता अगर यह ज्यादा होता है अगर यह ज्याद है T1 बरावर T2 का हुज 30 और उपर वाले फोर्स हम लोग वाइड आरेक्शन में बैलेंस करते हैं फोर्स को इधर का फोर्स बरावर इधर का फोर्स ठीक है तो उन्हों इकोली खीच के रखा हूँ है T2 sin 30 बरावर mg ठीक है तो यहां से बहुत इसी है यह एक पहला इक्वेशन आ गया force balance equation लिखना है तो यह first equation इस force balance equation यह second force balance equation अब यहां से हम लोग बहुत इजी लिए solve कर सकते हैं हमें T1 और T2 पूछा है तो यहां से हम T2 निकाल लेंगे second equation से क्योंकि हमें sin 30 पता होता है तो यह तो आगे T2 अब T2 को यहां पर हम लोग substitute कर देंगे डाल देंगे तो यहां से T1 आ जाएगा क्या आ जाएगा T1 T1 equals to मैंहीं पर लिख देता हूं T1 equals to T2 आ गया है 100 and cos 30 का value कितना होता है root 3 by 2 यहां से cancel out 50 तो यहां से आ गया T1 equals to 50 root 3 Newton ठीक है यह दो टिंसन का value आया तो यह दो steps से सवाल हुए चलिए मैं और examples बताता हूं उससे आपको और भी clear होगा इस बार की example में क्या है फिर से एक block है एक इधार रसी है एक इधार रसी है और यह रसी at an angle 60 degree है और यह रसी जो at an angle 30 degree है और इसे hang करके राखा हुआ यह फिर से body क्या है equilibrium में है equilibrium मतले यह rest पर है तो इस पर net force फिर से 0 है तो हम लोग क्या करेंगा पहला step इस पर जितने से लग रहे हैं इस पर जितने भी फोर्सर अक्ट कर रहे हैं उन्हें हम प्राक करेंगे इसं spo तो आपको फिर से पूछा है T1 equals to what and T2 equals to 1 यह आप खुद से try कर सकते हैं उसके बाद मेरा solution देखेगा वीडियो को pause कर दीजिए एक बद कीजिए फिर से आप cross check कर लिजिएगा है कि मैं र statements without boobs शुर्ल करने का हम क्या करेंगे इस बादी पर जितने forces लग रहे हैं उन्हें हम दिखाएंगे 10 केजिए का बादी इधर लग रहा है टी वञें तो मैं दिखा देता हम इधर लग रहा है। इधर लग रहा है T2 कितने एंगल पर लग रहा है यह भी दिखा है आप 60 डिगरी पर और इधर कितने लग रहा है T2 तो इधर लग रहा है T2 और नीचे कितने लग रहा है mg mg मतलब 10 into 10 that is 100 newton यह 3 forces act कर रहें अब कुछ नहीं करना है इसमें हमें कुछ लोग इसे free body diagram कहते हैं free body diagram इसी को बोला लाता है free body diagram उसमें क्या करते हैं इस body को हटा देते हैं इस body को एजिम कर लेते हैं point mass कोई दिकत नहीं सवाल हमें solve करना है तो हम इसे body रख सकते हैं लेकिन आप चीक है तो हमें दिखता है कि इस body पर forces लग रहा है कुछ लोग किसी axis के लॉंग लिखते हैं हमेशा मैं कहता हूं पिछले की दामपल में बताया था इस बार फिर से हम लोग axis चूज करेंगे इधर x-axis और इसके perpendicular y-axis ठीक है तो यह हमारा axis है यह x-axis यह y-axis तो सारे forces को हम लोग in-axis के along break कर देते हैं ठीक है तो यहाँ पर देखे 100 newton तो y के along ही इसे break करने के जौरत नहीं है यह जो tension है वो नहीं y के along है नहीं x के along इसको हम लोग component ब्रेक कर देंगे इधर t2 उसे भी में लोग component ब्रेक कर देंगे y और x के along ठीक है उसके बाद solve करेंगे तो चले में लोग break करते हैं इस t1 को इधर component ले लिए तो आ जाएगा इसका component इधर t1 of cos 30 और इस t1 का इधर component कीए तो आ जाएगा t1 of sin 30 इसका component हो गया मतलब यह खतम हो गया इसे मैंने दो पार्ट में divide कर दिया खतम यह इसे भी करते हैं हम लोग यह 30 नहीं था यह 60 था तो इसे 60 आंगल यह 30 है ठीक है तो इसका component करेंगा तो t2 of इधर वाला component इसको इस component में t2 of sin 30 और इसका यह वाला component t2 of cos 30 component करते हैं फिर से यह खतम होगे मैं फिर से fair diagram बना ले चाहूं तो यह x-axis था यह y-axis था इधर जो force लग रहा है इसका component यह वाला जो इसको खतम हो चुका है इसे break कर चुका है मैंने इधर वाला का है t1 cos 60 t1 sin 60 और यह प्लस t2 sin 30 इधर का है t2 cos 30 इधर का 100 Newton अब फिर से हम लोग x direction में force balance करेंगे और फिर y direction में force balance करेंगे जो हमारा है तो कुछ नहीं करना है x direction में करेंगे तो body rest में मतलब इधर का force बरावर इधर का force होगा तो t cos 60 बरावर यह t1 है न यह टी लिख रखाया क्या t1 बरावर t2 cos 30 इकवल है t1 cos 60 बरावर t2 cos 30 यह पहला equation दूसरा equation लिखेंगे इधर और इधर यह बहुत important equation लिखना मैं दिखाऊंगे जब अलग हम लोग बड़े-बड़े सवाल करेंगे तो कितना important होता है यह नीचे वाला बरावर 100 बरावर उपर में 2 है t1 sin 60 plus t2 sin 30 यह दो equation है 2 equation है 2 unknown है क्या 2 unknown t1 t2 2 unknown और 2 equation यह math से simple आप solve कर सकते हैं चलिए हम लोग solve करते हैं इसको t1 cos 60 और t2 cos 30 तो यहां से हम लोग लिख सकते है t1 cos 60 को half equals to t2 cos 30 को root 3 by 2 cancel out हो करके आजाएगा t1 बरावर root 3 t2 इस t1 को हम लोग substitute कर देंगे यहां पर तो क्या आजाएगा 100 t1 is root 3 t2 तो root 3 t2 और sin 60 is root 3 by 2 root 3 by 2 plus t2 sin 30 का बरावर value हता half तो यहां से हम लोग root 3 root 3 आजाएगा 3 upon 2 plus half का t2 ठीक है यहां से आजाएगा t2 अब solve करेंगे तो 3 1 4 2 तो यहां से आजाएगा t2 बरावर 100 by 2 इसे solve करेंगे 3 plus 1 4 divided by 2 LCM लेकरके 2 आजाएगा तो 100 by 2 divided करेंगे तो 50 Newton ठीक है t2 का value यहां substitute कर देंगे तो t1 आजाएगा root 3 into 50 तो यह solve कर देंगे यह solve करने लिए पाट पावराम से कर सकते हैं चलिए और कुछ इस एक्जामपल ले लेता हूं अब इसमें solve करना है इसमें आपको पूछा है कि यह जो ब्लाक है वह इस रसी से बंधा हुआ है तो find the यहां पर tinson क्या होगा फिर से कुछ नहीं करेंगे दो स्टिप करेंगे इस body पर जितने भी forces act कर रहे होंगे वह दिखाना है और दूसरा step force balance equation लिखना है ठीक है तो चलिए हम लोग देखते हैं इसमें कौन-कौन से forces act कर रहे हैं इधर लग रहा है टीवन टींशन ठीक है और इस surface से contact force जो लग रहा होगा इधर normal और नीचे gravity जो लग रहा होगा 10 इंटू ची तीन force लग रहे है इसको बोलते हैं ठीक है normal reaction हमीशा surface के perpendicular लगता है मतलब surface ऐसा है उसके perpendicular direction में लगेगा gravity में से नीचे लगता और string जिस साइट खीच रहा है उधर लगेगा यह होगा यह हमारा forces दिख रहे हैं यह से हम लोग अपने फेर में हम लोग इधर से फिर से ड्रॉख कर लेते हैं तो यह हमारा body था नीचे लग रहा था gravity टेन इंटु जी हंटिं डिटेन में लिग देतनों directly इधर लग रहा था टी टेंसन और इधर लग रहा था normal कुछ नहीं करेंगा हम लोग यह inclined था था ना इसका हम लोग दो component करेंगा हर सवाल में एक along the inclined जो gravity force होता है जब इंट्लाइन क्रेंट का सवाल आएगा तो जब भी यह mg act कर रहा होगा उसे हम लोग दो component करते हैं और फिर सवाल करते हैं इसका दो component हो जाएगा एक along the inclined और एक perpendicular to the inclined तो एक along the inclined इधर आएगा और एक perpendicular to the inclined इधर आएगा ठीक है इस inclined के perpendicular तो इधर आगया हंड्रेड साइन थर्टी यह चीज़ लेना बहुत ही आसान है कि कैसे कमबोड़ी लेते हैं चलिए मैं दिखाता हूं और इधर आता है यह एंगल भी 60 है यह एंगल जो 60 है यह एंगल कितना हो जाएगा 30 डिगरी इसका हम लोग एंगल के साइड जो component लेते हैं वो कॉस के साथ लेते हैं तो इधर component हो गया 100 कॉस 30 यह एंगल पता है में और इधर component हो गया 100 जैनरली हम लोग याद भी रखते हैं कि जब इंकलाइन प्रेन हैं इंकलाइन का एंगल रखता है जिसका इधर component आएगा 100 मतलब अब याद रखना चीए आपको पता चलेगा जब आगे आप कुशिन करेंगे तो आपको इतना टाइम नहीं रहे कि यह सब करें लोग अंगल निकालते रहें इधर वाला हमेशा जो ठीटा रहता है उसका साइन खिटा ले ले लेते हैं और उसके प्रिंदिकल वाला हमेशा से कॉस्ट फिकल और जो हमेशा शोच नीजी चुए स्वी रहते हैं डूज एतन लेते फैली फॉस दिखा दिखा दे इसको अंपोन्य नो ब्रेक कर दिये हैं कि Itdha रैक warmer। अब क्या कर रहे हैं वोगक और किस किस जा अोगश२ में करेंगे न एक शॉलीं लाग अग दा 1.5 that is 50 Newton ठीक है और इधर आक कितना कर रहा है 100 cos 30 इस 100 cos 30 के बाले root 3 by 2 that is 50 root 3 Newton ठीक है 100 cos 30 is root 3 by 2 to cancel out 50 root 3 Newton अब force balance करेंगे एक along the incline और एक perpendicular to the incline मितलब यह inclined plane के along और उसके perpendicular क्योंकि यह body 0 है मतलब equilibrium में उसके net force 0 है तो इधर का force बराबर इधर का force हो जाएगा तो n बराबर 50 root 3 Newton इधर का force बराबर इधर का उस तरीके से इधर का force बराबर इधर से यहां से t बराबर 50 Newton तो directly यहां से आ गया इसी बोलते हम लो force balance equation जो second step था पहला equation है यह दूसरा equation है तो यहां से tinson directly आ गया यहां से normal भी आ गया तो question में आपको tinson भी पूछ सकता था आपको normal भी पूछ सकता था ठीक है यहां tinson पूछ रखा था कुछ और इस एक्जामपल में थोड़ा different type से पूछा है बट step वही करना आपको confused वन आपको कोई confusion नहीं रखना के कैसे करना जार इसमें कुछ और पूछ दिया है और बार टिंसन पूछता था इसमें आपको पूछ दिया है यह inclined plane है inclined plane का अंगल theta है यह 5 kg है यह 3 kg है जब पूछ दिया है कि theta equals to what इस बार question पूछा आपको theta equals to what for which the system is in equilibrium equilibrium मतलब यह 3 kg यहीं पर रुकावा 5 kg यहीं पर रुकावा मतलब यह system rest पे है तो यह angle कितना होना चाहिए यह पूछा आपको मतलब हम लोग इससे solve करने के लिए फिर से क्या करेंगे यहां पर दो दो bodies है दूनों पर forces draw करेंगे और दूनों के लिए हम लोग force balance equation लिखेंगे चली जल्दी से करते हैं लोग क्या करेंगे इधर इधर एक्ट कर रहा है इधर इस पर क्या कर रहा है मैं याद रखना चींक्लाइन के लोग कितना होता है mg sin theta तो 50 mg sin theta is sin theta ठीक है इस पर इधर जो एक्ट कर रहा है कितना है 50 cos theta cos theta इसके perpendicular जो कर रहा है normal इस पर फोर्स जो लग रहे दिखाते हैं हम लोग इधर खीच रहा है रस्य खीचता है मेंसा टी इधर 30 मीटर और कोई force नहीं है दो ही force है हो गया यह तो force हो गया इसे में फिर से फेर में यहापे draw कर देता हूं बट आपको क्या है कि आपको हर बार फेर में draw करते रहें आपको अगर competition में वैठ है तो बहुत समय loss होगा इसलिए आप यहाँ पर जो कुश्चन में आप इस चीज़ को कर सकते हैं फिर आपको जो है forces दिखा दू और solve कर दू ठीक है तो यहाँ पर क्या है तो यहां पर क्या कर सकते हैं यह body equilibrium में मतलब इस पर net force 0 है मतलब एक पर force balance inclined के along करेंगे एक उसके perpendicular करेंगे इधर करेंगे तो इधर का force बराबर इधर का हो जाएगा फर्स्ट equation हम लोग लिखेंगे force balance का तो प बराबर 50 sin 30 और इधर हम लोग force balance करेंगे तो perpendicular to the incline यह along the incline था along the incline force balance किया हम लोग ठीक है force balance दूसरा equation perpendicular to the incline perpendicular to the incline इसे हम लोग कैसे करेंगे इधर का force बराब इधर का force क्योंकि बाडी ना इधर मुफ कर रहा है ना इधर मुफ कर रहा है तो तो नो साइट के forces को equal करने पड़ेंगे इधर के force बराब इधर कर फूर्स तो 50 cos 30 मैंने लिख दिया कि हम रहे लिए बेरी सारी यह ठीटा है ठीटा था है ठीटा था है यह ठीटा के तो find करना लॉंग force balance करेंगे कुछ लोग confuse कर रहा है किस direction में force balance करते है उस direction में motion होता है या फिर हो सकता है और उसके perpendicular direction में मोशन इधर ही हो सकता रहा है विए बेराबर 4 धाया था बालब से अलगी यहां से ती बराबर 30 फिर्टी न्यूटन करेंगे तो क्या सọ just tot-, 50 of sin theta तो यहां से आगे sin theta equals to 30 by 50 0-0 cancel out 3 by 5 तो यहां से theta equals to sin inverse 3 by 5 यह हमारा angle आगे कि इस angle के लिए हम लोग इसका use करते हैं क्या यह जो system होगा वो equilibrium में होगा ठीक है तो एक बहुत ही famous triangle भी है जो मैं बता देता हूँ जो आपको physics में बार बार आता रहेगा यह triangle यह 4 है यह 3 है यह 5 है तो 3 छोटा है तो इधर का angle हो जाएगा जितना छोटा रहेगा उतना कम angle form करेगा 37 degree यह बड़ा है तो इधर कॉम करेगा 53 degree और यह 90 degree यह right angle triangle थोड़ा famous है आपको जब भी दिया रहेगा 37 तो आप इस triangle से use कर लेना cos 37 का value क्या है sin 37 का value क्या है यह 3 by 5 है तो दियान से देख सकते हैं 3 by 5 कौन सा angle form हो सकता था यह हम लोग read कर सकते थे cos अगर 53 read करते हैं हम लोग ठीक है तो यहां से form होता ना 3 by 5 यहां पिस sin 53 है ना साइन इन्वर्स है तो साइन 53 यहां से आएगा I think हाँ साइन 37 मराबर आ जाएगा 3 by 5 तो यह angle जो आया actual में 37 degree ठीक है तो आप इस form में भी लिख सकते हैं इस form में भी बट इसे आप याद रखें बहुत बार आपको यह angles दिया राएगा तो आपको इसका यूज पड़ेगा find करने के लिए यह तो incline वाली होगे मैं incline का एक और सवाल ले लेता हूं अभी मैं जितने questions ले रहा हूं जिसमें bodies जो है न अभी move नहीं कर रहे हैं आगे में जो next video जो मैं लूँगा उसमें body is move कर रहें मतले उनका कोई acceleration होगा अभी के सवालों में body का कोई acceleration नहीं वह equilibrium में है ठीक है यहाँ पुल्ली है यह ऐसे है यह आप खूद से भी attempt कर सकते हैं उसके बाद इसका solution देखें यह फिर से मैंने 5 kg ले लिया और लीडिस बार मैं इससे 6 kg ले लेता हूं यह angle मैंने 60 ले लिया आपको फिर से पूछ दिया है कि यह angle theta क्या होगा कि यह system है वह equilibrium में है ठीक है कुछ भी पूछें आपको सवाल में ठीक है आपको दो स्टेप करना है force balance और मतलब पहले forces लिखना है इस body पर और force balance करना है वह दो स्टेप कर होगा तो आपको सब सवाल सॉल्व हो जाएगा इस पर देखते forces क्या क्या है इस पर देखें इस ब्लॉग पे तो forces लग रहा है इसका इधर mg sin 60 mg is 50 and sin 60 ठीक है इधर लग रहा होगा त्यान से देखें हम लोग इसले वाले भी नहीं है क्या किया था इधर जो एक्ट हो रहा होगा वह होगा mg cos 60 mg that is 50 है और उसके इधर नॉर्मल इधर टेंसंग टीक ही चला है यहां पर भी इधर टेंसंग टीक ही चला है इस ब्लॉग को इधर लग रहा है 66 g sin θ इसके इधर इंख्याइन के प्रेपेंड़ किलर 6 g cos θ और इसके प्रेपेंड़ लग रहा है इस सर्फेस से नॉर्मल इधर इतना ही फोर्से से लग रहे है ठीक है देख सक्थे आठ यांसे यह यह N और यह N equal नहीं है, यह N1 होगा, यह N2 होगा, यह normal forces अलग अलग होगे, यह तो कुछ लोग यह N equal करके कुछ और ही लादेंगे, solve करके, तो धियां थ्यां रखे हाँ, कुछ नहीं फिर से force balance करते हैं, मैंने forces को draw कर दिया है, first step, second step क्या है, मारे force balance का, तिक incline के along, इसके perpendicular, incline के along body rest पे है, इधर का force बराबर इधर का force, t बराबर 50, sin 60, that is क्या आगया, 50, root 3 by 2, पहला part आगया, tension पता क्यों चुका है, अब इधर से देखे, normal बराबर 50, cos 60, तिया से फिर normal का force बराबर चल जागा, force balance करके, ठीक है, अब यहां पे देखते हैं, हमें ठीटा पता करना ह है, तो हम लोग कौन सा equation important होगा, यह भी तो चानना पड़ेगा, यह तो exam में सब कुछ draw करते रहेंगे, सब कुछ करते रहेंगे, तो important नहीं, हम यहां focus करना है, तो इस पे हम लोग focus करें, क्यों हम ठीटा पता करना है, तो इसके लिए हम क्या चाहिए, इस equation का force balance करते है, मत एक string में हमेशा tension एक ही होगा, एक string में tension हमेशा एक ही होगा, अगर tension, जो है, आपको याद रखना है, कि string हमेशा एक ही होगा, अगर string is massless, आपको एक सिवरों में जो भी सवाल दिया हूँ है, उसमें सब में अजमसन दिया हूँ है, कि string जो है, frictionless है, string जो है, massless है, इसलिए होगा string is massless and frictionless otherwise अगर mass और friction आजाता है तो हम लोग tension एक as you नहीं कर पाएंगे हर point पे ठीक है तो इसलिए यह जमसन है जब तक यह जमसन दिया रहता है आपको use करना है अभी के सवालों में ठीक है तो इसमें क्या है string massless है और frictionless है तो यहां भी T था यहां भी T 30 का वेली हम लोग फाइंड कर चुके हैं तो यहां डाल देंगे 50 root 3 by 2 बराबर 60 sin theta यहां से 00 cancel और यहां से क्या जाएगा sin theta equals to 5 root 3 upon 60 divided चला जाएगा निचे तो 6 into 2 is 12 यहां से theta जाएगा sin inverse root 3 by 5 root 3 by 2 तो यह आप ऐसे solve कर सकते हैं कि theta यहां पर जो आ रहा है वो किछ इस प्रकार का रहा है तो इस तरीके के जो सवाल है inclined plane वाले फिर जिसमें body रुके हुए थे equilibrium में थे वो मैंने बताया आगे की वीडियो में मैं इचे लिंक देता हूं इसमें body accelerator कर है मतलब पुल्ली वाले सवाल मतलब बलॉक लटके होते हैं पुल्ली में वो accelerated होते हैं उसका acceleration कैसे fine करते हैं एक ही नहीं पुल्ली वाले बहुत complicated सवाल में बनते हैं तो वो मैं सारे बताऊंगा तो इसमें इतना है थेंक यू